हलो गाईज, वेलकम बैक टो यूटुब चैनल एलेक्टिकल स्टॉफ फो यू दोस्तो आज के मारे इस वीडियो में बात करेंगे कि एक 63 कविये के ट्रांसफार्मर से हम 10 HP की कितनी मोटरों को चला सकते हैं दोस्तो मेरी वीडियो पे कमेंट भी आये थे कि सर हम 63 कविये के ट्रांसफार्मर पर 10 HP की 10 मोटरों चला रहे हैं तो क्या वो सही है जा गलत क्या हम इतनी मोटरों चला सकते हैं जा फिर नहीं तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम इसी के बारे में फाइंड आउट करेंगे कि एक 63 कविये के ट्रांसफार्मर से हम कितनी 10 HP की मोटर चला सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम 63 kVA transformer का full load current capacity निकालेंगे कि वो कितना full load current carry कर सकता है तो दोस्तों उसे निकालने के लिए हमें सबसे पहले transformer कितने kVA का है वो बता होना चाहिए जो की 63 kVA का है अब हम formula का use करेंगे root 3 into voltage into current equal to kVA अब यहाँ पर जो B है जो voltage है और जो I है जे current है और जो kVA है जे transformer की capacity होती है अब दोस्तों हमें यहाँ से current find out करना है तो हम थोड़ा सा formula को rearrange करेंगे तो जह बन जाएगा I equal to kVA divided by root 3 into voltage अब जहाँ पर जो kVA है वो आपको पता है 63 है और जो root 3 की value हम लेते हैं वो 1.72 लेते हैं और जो voltage हमारा 63 kVA का transformer निकालता है 3 phase की बो होती है 415 volt अब दोस्तों हमारे पास सारी की सारी figures आ गई है अब हम इस formula में values को डालते हैं तो दोस्तों ये आयाता है I is equal to 63 यार अब दोस्तों 63 यार इसलिए आया क्योंगी यो 63 है वो kVA है बट formula में हम BA में ratings लेते हैं तो हमने गुना 1000 से किया तो ये 63 यार बन गया divided by 1.72 जो की root 3 की value है और जो B जो की 415 है वो voltage है ठीक है तो पहले हम denominator को calculate करेंगे तो जो हमारे पास आया था I is equal to 63 यार डिवाइड़ बाई 718.78 ठीक है तो जब हम इस figure को calculate करेंगे हमारे पास maximum current आयाता है 87.64 अमपेर इसका मदलब ये हुआ कि जो हमारा 63 KV का transformer है वो maximum जो current करी करता है वो है 87.64 अमपेर ठीक है दोस्तों अब हम ऐसे ही निकालेंगे कि जो हमारी 10 HP की motor है वो कितना current लेती है full load ठीक है तो अब हमें motor की HP पता होनी चाहिए जो की 10 HP है अब हम पहले करेंगे क्या की HP को convert करेंगे किलोवाट में अब एक HP में आपको पता है 0.746 किलोवाट होते हैं अब हमें 10 HP की motor निकालनी है कितने किलोवाट होते हैं सिंपल हम 10 को गुना कर देंगे 0.746 से तो जो हमारे पास आयता है 7.46 किलोवाट इसका मलग 10 HP की motor में 7.46 किलोवाट होते हैं अब दोस्तों हम formula का use करेंगे किलोवाट इकल टू रूट 3 इंटू V इंटू I इंटू पावर फेक्टर अब यहाँ पर जो B है जो बोल्ट है और जो I है जो करंट है और PF है जो पावर फेक्टर है अब हम फिर से इस formula को थोड़ा rearrange करेंगे तो हम करंट की value निकालेंगे जो की है I is equal to kilowatt divided by root 3 into V into पावर फेक्टर अब दोस्तो जहाँ पर जो बोल्ट है वो 415 बोल्ट है और जो root 3 की value आपको पता है फिर से 1.72 है और जो जहाँ पर PF है मलब पावर फेक्टर है हम जो मान के चलेंगे 0.9 दोस्तो बैसे ये 0.8 से 0.9 तक हम मान लेते हैं अब दोस्तो इस formula में हम सभी की सभी values को डालते हैं तो जह हमारे पास आएगा I is equal to 460 divided by 1.72 गुना 415 गुना 0.9 अब दोस्तो यहाँ पर 460 इसलिए आया है क्योंकि हमने kilowatt को बाट में convert किया है ठीक है तो जब हम इसे calculate करेंगे तो I is equal to 460 divided by 660.90 आया अब दोस्तो यह हमने denominator की values को calculate किया है तो जब हम इस figure को फिर से calculate करेंगे हमारे पास motor का full load current आयाता है जो की है 11.53 अमपेर इसका मज़र जो हमारी 10 HP की motor है वो full load current लेती है 11.53 अमपेर ठीक है दोस्तो अब दोस्तो बात आती है कि हमें क्या निकालना है number of motors ठीक है तो उसके लिए हमें अब transformer की current capacity भी पता लग गयी है और 10 HP की motor है उसका भी full load current पता लग गया है यह दोनों चीज़े ही हमें चाहिए थे अब हम इसको simple इससे divide कर देंगे मलब transformer की current capacity को divide कर देंगे motor की current capacity जे ठीक है तो यहाँ पर जो transformer का current आया है वो 87.64 amp आया है और जो motor का current आया है वो 11.539 amp आया है मतलब जो हमारा transformer है वो इतना full load current carry कर सकता है और हमारी एक motor इतना current लेती है तो हम simple इससे इसको बाग कर देंगे आ करने पर हमारे पास number of motor capacity है 7.6 motor stick है तो दोस्तो यहाँ से हमें clear हुआ कि 63 kVA के transformer पर हम 10 hp की maximum भी 8 motor ही चला सकते हैं इससे ज़्यादा नहीं क्यूंकि अगर हम इससे ज़्यादा motor चलाएंगे तो हमारा transformer overload condition में बर्क करेगा जिससे उसकी coils और bindings heat होगी जिससे उसकी life भी कम हो जाएगी और वो जलने के chances भी बढ़ जाते हैं तो यहाँ से यह भी clear हुआ कि हम 63 kVA के transformer पर 10 hp की 10 motor नहीं चला सकते maximum हम 8 चला सकते हैं वैसे हमें 7 तक ही चलानी चाहिए तो दोस्तो अगर आपके यह वीडियो informative लगा हो तो like और share जिरूर करें और ऐसे यह वीडियो के लिए चैनल को subscribe जिरूर कर लें Thank you guys